Hello friends, मेरा नाम Shalu pal है। Interview questions and answers की वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे question number 20, if you had enough money to retire now would you. काफ़ी बार Interview में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर आपके पास इतना पैसा हो कि आप अभी retire कर सकते हैं तो क्या आप रिटायरमेंट लेंगे। ये क्वेश्चन सिर्फ आपकी सेंस ऑफ ह्यूमर को जज करने के लिए पूछा जाता है कि आपके माइंड में पैसे की कितनी अहमियत है, आप काम क्या सिर्फ पैसों के लिए करते हो या कुछ और चीज़ों के लिए करते हो। तो आप ऐसे क्वेश्चंस को किस तरीके से आंसर कर सकते हैं, आइए देखते हैं कुछ ऑप्शंस। हमेशा ध्यान रखिए कि आंसर करते समय हमेशा पॉजिटिव पॉइंट्स बोले, नेगेटिव पॉइंट्स ना बोले। सबसे पहला आंसर है, We all work for money, but it's not everything. We should always work for our passion and self-satisfaction. If I am satisfied with the money, I will prefer to help the people who needs knowledge from my experience. तो यहाँ पे मैंने इंटरव्यूअर को ये बताने की कोशिश की है कि सर, हम सब पैसों के लिए काम करते हैं, लेकिन पैसा सब कुछ नहीं होता। हमारे अंदर में एक सेटिस्फैक्शन होना चाहिए, अपने काम के प्रति एक लगाव होना चाहिए जिसके लिए हम काम करते हैं, और मुझे वो सेटिस्फैक्शन की फीलिंग मिलती है, इसीलिए मैं काम करती हूँ। हाँ, अगर मेरे पास बहुत पैसा हो तो मैं ज़रूर कुछ लोगों की मदद करना चाहूँगी जिन्हें मेरे नॉलेज से कुछ सीखने मिलेगा। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा लंबा आंसर किया है, लेकिन ये बहुत अच्छा आंसर है जो आप दे सकते हैं इंटरव्यूअर को। नेक्स्ट आंसर है, I feel money is not the criteria for retirement. If I have enough money, I will do social work to serve my country. तो यहाँ पे मैंने इंटरव्यूअर को एक शॉर्ट एंड सिंपल आंसर दिया है कि सर, मनी मेरे लिए क्राइटेरिया नहीं है। अगर मेरे पास बहुत पैसा होगा तो मैं कुछ सामाजिक काम करना चाहूँगी जिससे मैं अपने देश के लिए कुछ कर सकूँ। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही अच्छा आंसर दिया है इंटरव्यूअर को, ये भी आप आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट आंसर है, Money is not only the criteria for retirement, it is the knowledge and experience which matters. So even though I have enough money, I would like to continue my job to learn new things. तो यहाँ पे मैंने आंसर करने की कोशिश की है कि सर, भले ही मेरे पास बहुत सारा पैसा हो कि मैं retire कर सकूँ, लेकिन फिर भी मुझे नई चीज़ें सीखनी है, मुझे काम करना पसंद है क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस बढ़ता है, मुझे नई चीज़ें सीखने मिलती हैं, इसीलिए मैं काम करना चाहूँगी। तो यहाँ पे मैंने इंटरव्यूअर को ये कन्विंस किया है कि मैं काम सिर्फ पैसों के लिए नहीं करती हूँ, मैं नई चीज़ें सीखने के लिए काम करती हूँ जिससे मुझे एक्सपीरियंस मिलता है। तो ये तीन ऑप्शंस मैंने आपको बताए हैं। आप इन तीनों में से जो भी आपको अपने जॉब के अकॉर्डिंग सूटेबल लगे आप उसे आंसर कर सकते हैं, या आप अपने अकॉर्डिंग कोई आंसर डेवलप कर सकते हैं जो आपके Interview में सूटेबल हो। होप आपको मेरे ये answers अच्छे लगे हो। Thank you, आपने मेरा वीडियो सुना। आप मेरे वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। आप मेरा YouTube channel Learn By Watch का सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो सुनने के लिए आप मुझे मेल कर सकते हैं suggestions shalu at the rate Learn By Watch dot com पे। Thank you.